Hello CA foundation aspirants, welcome. मैं हूं CA Pranav Popat और आपके लिए लेकर आया हूं एक बहुत ही important topic, the name is permutations and combinations. तो CA foundation paper number 3 का जो पहला सेक्शन है that is mathematics और रादर बिजनेस मैथमेटिक्स, उसके अंदर एक चैप्टर है सर जिसका नाम है Permutations and Combinations. और ये चैप्टर अपने आप में खुद तो इंपॉर्टेंट है ही, बट इसमें जो कॉन्सेप्ट्स हम लोग पढ़ते हैं वो हमको स्टैटिस्टिक्स के दूसरे चैप्टर्स में भी बहुत हेल्प करता है, इसलिए ये चैप्टर का इंपॉर्टेंस जो है वो बढ़ जाता है। It's a very practical chapter, very interesting chapter. बिल्कुल भी भाई इसको हम मिस करके नहीं जाने वाले हैं और बहुत अच्छे से पढ़ने वाले हैं और इसमें समय भी अच्छा खासा लगता है। ठीक है, चलिए तो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं जो अपने बारे में आपको बता देता हूं। So my name is Pranav Popat and I am a faculty for CA foundation paper 3 business mathematics, logical reasoning and statistics. अभी जो हम लोग टॉपिक पढ़ रहे हैं वो बिजनेस मैथमेटिक्स से बिलोंग करता है। ठीक है, और ये सारे उन बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट है वीडियो जो नवंबर 2022 या उसके बाद कोई भी ca foundation की एग्जामिनेशन दे रहे हैं। ठीक है, अच्छा, I am a chartered accountant by qualification and I have cleared all the levels of the CA in very first attempt. I am having 5 years of experience after CA and I am an educator by passion, by choice. So, आपको CA foundation level पर पेपर 3 पढ़ाऊंगा और इंटरमीडिएट लेवल पर भी पेपर 3 होता है जिसका नाम होता है कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग, वो भी मैं पढ़ाता हूं। अच्छा, I am the part of the Bahubali team. So this team which stands with you till the end of the examination. आपने देखा ही होगा कैसे रिसेंट एग्जामिनेशन में आखिरी दिन तक सारे के सारे एजुकेटर्स लगे हुए थे बच्चों की प्रिपरेशन के लिए। And this is my timing. So YouTube पर रोज रात को 8 बजे Permutations and Combinations का टॉपिक चल रहा है। और अगर आप एक regular batch, structured batch, proper batch जो कि अनअकैडमी ऐप के अंदर होती है, प्लस बैच एकाग्रता ज्वाइन कर सकते हो, जिसमें मैं 8 AM to 9:30 AM पढ़ा रहा हूं और ये भी नवंबर दिसंबर 22 अटेम्प्ट वालों के लिए एप्लीकेबल बैच होगी। तो चलिए भाई शुरू करते हैं इस अमेजिंग सेशन को। All the very best. अब देखो हमारे पास क्या टॉपिक बचा है सर। यहां पर लिखा हुआ है permutations when things are alike. मैं आप लोगों को ब्लैक स्क्रीन में लेकर चलता हूं। जब जब मैं आप लोगों को ब्लैक स्क्रीन में लेकर चलता हूं आपको समझ जाना चाहिए कि मैं कुछ खास बताने वाला हूं, मैं कुछ नया बताने वाला हूं। अब सुनिए, आपको इस सवाल का आंसर देना है। एस पी ए आर के, इस वर्ड में जितने लेटर्स हैं उनकी मदद से तुम कितने 5 लेटर वर्ड बना सकते हो? How many 5 letter words you can form using these, using this word and using the letters of this word? ये आपको ऑलरेडी आता है, मुझे सभी से आंसर चाहिए, मुझे सभी से आंसर चाहिए इसका। It's a very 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 easy question. Sir हमारे पास पांच लेटर्स हैं और इन पांच लेटर्स में से पांच लेटर का ही वर्ड बनाना है, तो फाइव पी फाइव, क्योंकि word is a arrangement of letter guys, word is a arrangement of letters, that's why five P five. तो आंसर हो जाएगा आपका 120 वेज। अब दूसरी बात सुनिए गाइस, आपने अभी तक जितने भी सवाल किए ना, आपको ध्यान नहीं गया होगा, लेकिन मैं आज आपको रियलाइज करवाता हूं कि आपने मेरे साथ Permutations के word formation टॉपिक में आज तक जितने भी सवाल किए, सारे के सारे क्वेश्चंस के अंदर आपके जो वर्ड के लेटर्स होते थे ना, लेटर्स वो यूनिक होते थे। जैसे ये स्पार्क वर्ड भी लिखा हुआ है ना, तो इस स्पार्क वर्ड के भी जो लेटर्स है ना, वो आप देख सकते हो अलग अलग हैं, एस पी ए आर के पांचों यूनिक हैं। अभी तक हमने कोई भी ऐसा सवाल नहीं लिया था, we have not taken even a single question जहां पर अगर वर्ड में कोई लेटर रिपीट हो रहा हो तो उसे कैसे करेंगे। और ये चीज जानबूझ के छोड़ी गई थी आखिरी के लिए, ठीक है सर। तो आप चाहो तो आप अपनी मॉड्यूल में जाके पिछले सारे क्वेश्चंस चेक कर सकते हो, कहीं भी ऐसा कोई वर्ड नहीं था जिसमें लेटर्स रिपीट हो रहे हो। लेकिन आज हम लोग सर समझने वाले हैं कि अगर किसी वर्ड में लेटर रिपीट होता है तो फिर Permutations कैसे निकालना है। तो पहले तो ये बताइए कितने लोगों को ये बात समझ में आई कि हमें करना क्या है आज। दिमाग की बत्ती जलाइए। आप ऑलरेडी जो वर्ड्स के फॉर्मेशन बनाते थे उसमें लेटर्स यूनिक रहते थे, आज आपको वैसे वर्ड्स के फॉर्मेशन करने हैं जिसमें लेटर्स यूनिक नहीं है, ठीक है जी। चलिए very good, no problem guys, no problem. जो भी बच्चे लेट आए हैं चिंता मत कीजिए, कोई ज्यादा कुछ नहीं बताया मैंने। अब मैं बताने जाने वाला हूं, ठीक है। अब मैं कॉन्सेप्ट चालू कर रहा हूं। मान लीजिए आपके पास एक वर्ड है cool, cool, there is a word cool, और इस कूल वर्ड की मदद से मैं आपको बोलता हूं, बताइए how many four letter word you can make. तो जितनी नॉलेज अभी तुम्हारे पास है ना, उसके बेसिस पर तो तुम सिंपली क्या आंसर दोगे, जितना नॉलेज अभी तुम्हारे पास है उसके बेसिस में तुम आंसर दोगे कि फोर लेटर हैं, फोर लेटर का वर्ड बनाना है, ट्वेंटी फोर वर्ड्स बनेंगे। और मैं तुम्हारे आंसर से एग्री करूंगा कि इसके ट्वेंटी फोर वर्ड्स बनेंगे, मैं इस बात से एग्री कर रहा हूं, टेंशन मत लो तुम, मैं बना के भी दिखाता हूं तुमको। अरे सर मत बनाओ सर, अरे नहीं मैं बना के दिखाता हूं ना, मेरे को बहुत मजा आता है, मेरे को बहुत मजा आता है भाई वर्ड्स बनाने में, मैं तो बनाऊंगा, तुम भले मना करो मैं तो बनाऊंगा, ठीक है। तो प्लीज देख लो यार, बनाने दो मुझे यार। चलो, तो एक वर्ड तो हमारा हो गया सी ओ ओ एल, कूल।
मैं कुछ कारणवश कुछ कारणवश एक ओ का कलर येलो रख रहा हूं और एक ओ का कलर व्हाइट रख रहा हूं। थोड़ी देर में आपको वो कारण समझ में आ जाएगा, ठीक है। और वर्ड्स बनाता हूं, C C O C O L O, उसके बाद C O sorry C O O L, उसके बाद सी ओ एल ओ, ठीक है, उसके बाद सी एल ओ ओ, उसके बाद सी एल ओ ओ। अगर आप ये मान के चलो भाई कि ये चारों यूनिक लेटर्स हैं, अगर आप ये मान के चलो कि ये यूनिक लेटर्स हैं, तो मैंने बोला चलो मान लेता हूं ये ओ अलग है, ये ओ अलग है, तो उस बेसिस पे अगर तुम ऐसा बोल रहे हो कि तुम्हारे 24 वर्ड्स बनेंगे, तो मैं बताऊं उस 24 वर्ड्स में तुम क्या कर रहे हो। उस 24 वर्ड्स में तुम इसको और इसको अलग अलग काउंट कर रहे हो, तुम इसको और इसको भी अलग अलग काउंट कर रहे हो, ये सोचते हुए कि एक बार ये वाला ओ इस तरफ चला गया, एक बार ये वाला ओ इस तरफ आ गया। वाह वाह वाह, क्या लॉजिक लगाया भाई। तुम ये सोच के यहां पर 24 वर्ड्स बता रहे हो कि एक बार ये वाला ओ लेफ्ट में रहेगा येलो वाला, एक बार राइट में रहेगा, तो देखो दो डिफरेंट डिफरेंट वर्ड्स हो गए। ओहो हो हो हो, क्या बात है, दो डिफरेंट डिफरेंट वर्ड्स हो गए। अरे नालायको, क्या ये दो डिफरेंट वर्ड्स हैं? नो, नॉट डिफरेंट वर्ड्स। तो आंसर इसका जो भी आए, क्या ये बात आपको फील हो गई है कि इसका जो भी आंसर आएगा वो 24 से कम आएगा? इस पूरे क्वेश्चन का फाइनल आंसर जो भी आए, लेकिन ये बात तुमको पता चल गई होगी अब कि 24 तो इसका आंसर नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर हम 24 वर्ड्स काउंट करने जाएं तो उसमें ऐसे रिपीटेटिव वर्ड्स भी तो आ रहे हैं, C O O L C O O L, एक बार ओ को ऐसे रख दिया, एक बार ओ को वैसे रख दिया। अरे भाई ऐसा थोड़ी चलता है जीवन में यार, ऐसा थोड़ी चलता है जीवन में, चलता है क्या ऐसा? नहीं चलता ना, ठीक है। इसका मतलब आपको समझ में आ गया कि सर यहां पर आंसर ऐसे होगा नहीं। तो अगर मैं यहां से देखूं तो तुम्हारे पास ये छह में से सिर्फ तीन बच रहे हैं। ये देखो, ये वाले भी दोनों एक जैसे हो गए, ये और ये भी देखो एक जैसे हैं, तो ये भी तुम्हारे डिफरेंट वर्ड्स हैं एक्चुअली देखा जाए तो सेम वर्ड्स हैं, डिफरेंट नहीं है। तो ये छह में से, ये छह में से तुम सिर्फ तीन काउंट करोगे, तो उसी तरह पूरे 24 में से तुम सिर्फ 12 वर्ड्स काउंट करोगे, तो इसका सही आंसर आएगा 12 वर्ड्स। अब मैं आपको तरीका बताता हूं कि कैसे निकाला जाएगा।
अभी तो मैंने फील करवाया है कि जैसे ये छह हमारे वर्ड्स बने थे, इन छह वर्ड्स में से दो दो एक जैसे एक जैसे एक जैसे हो गए, तो इन छह को तुम सिर्फ तीन काउंट करोगे। इसी तरह छह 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 चौबीस होते थे, उनकी जगह अब three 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 twelve होंगे। ये बात लॉजिकली करेक्ट है, मुझे बनाने की जरूरत नहीं है। लेकिन सर आप कोई तरीका बताओ ना जिससे हमारा ये ट्वेल्व आंसर आए, मतलब कोई थ्योरम बता दो, कोई मेथड बता दो, ताकि कोई भी सवाल हमारे पास दिया हो जहां पर हमारे लेटर्स रिपीट हो रहे हो तो वहां पर हम ऐसा करें। तो अब मैं तुमको बताता हूं what is the methodology to solve these kinds of question. तो सर अगर आपके पास, अगर आपको परम्यूटेशन निकालना है when, when letters are या थिंग्स आर अलाइक, अलाइक मतलब अगर तुम्हारे पास चीजें एक जैसी हैं तो क्या करते हो, तो उसके लिए तुम ये फॉर्मूला लगाते हो, n factorial divided by n one factorial into n two factorial into n three factorial, n factorial divided by n one n two n three. Sir क्या मतलब है इसका, मैं बताता हूं क्या मतलब है इसका। जैसे मान लो एक वर्ड है, पता नहीं यही स्पेलिंग होती है कि नहीं, पर मैंने जो वर्ड बनाया वही स्पेलिंग मान के चलो। मिसिसिपी, ऐसी एक नदी का नाम है जो अफ्रीका में बहती है, मिसिसिपी, ठीक है। अगर तुमसे मैं बोलूं कि ये मिसिसिपी वर्ड को और अरेंज करके डिफरेंट डिफरेंट वर्ड्स बनाओ तो कितने वर्ड्स बनाओगे? तो पहले तुम ये मान के सॉल्व कर दो कि मान लो सारे के सारे यूनिक हैं, तो one two three four five six seven eight, तो तुम सबसे पहले लिख दो एट फैक्टोरियल, ठीक है भैया। लेकिन फिर तुमको रियलाइज होना चाहिए, अरे यार इसमें मेरा आई जो है, आई दो बार आ रहा है, देखो एक और दो, अरे तीन बार आ रहा है, दो बार भी नहीं भाई, तीन बार आ रहा है। इस वाले पूरे वर्ड में आई मेरा तीन बार आ रहा है, इस वाले पूरे वर्ड में एस मेरा दो बार आ रहा है, इस पूरे वर्ड में पी भी मेरा दो बार आ रहा है, और इस वर्ड में मेरा एम तो एक ही बार आ रहा है। तो जो एक बार आ रहा है उसको मत गिनो। अब जो जितनी जितनी बार रिपीट हो रहे हैं एक वर्ड के अंदर, जो भी लेटर जितनी जितनी बार रिपीट हो रहे हैं उतने का फैक्टोरियल डिवाइड कर दो, और this will give you the answer. Check करिए, तो निकालिए इसका आंसर क्या आना चाहिए। मैं नहीं निकाल रहा हूं, आप निकालेंगे कैलकुलेटर की मदद से। तो eight into seven into six into five into four into three into two divided by six divided by four divided by four, answer is four hundred and twenty. Four hundred twenty आ रहा भाई मेरा, तुम्हारा क्या आ रहा है ये? चार सौ बीस, चार सौ बीस कहां से ला रहे हो? मेरा तो फोर ट्वेंटी आ रहा है। अच्छा चार सौ बीस से तो फोर ट्वेंटी होता है, तुम्हारा सोलह अस्सी कैसे आ रहा है यार? Eight into forty thousand three hundred twenty divided by six divided by two divided by two. अरे नहीं सही है सही है सही है, मैंने गड़बड़ कर दिया। सिक्सटीन एट्टी आएगा, sixteen eighty. You guys are right.
सर एक काम ऐसा करो ना सर कि ऐसा कोई एग्जांपल ले लो जिसको प्रूफ करवा सको। ये लो भाई कूल वाला एग्जांपल ले लेता हूं, कूल। अभी कूल वर्ड में देखो सी ओ ओ एल, वैसे तो नॉर्मली इसको सॉल्व करूंगा तो लिख दूंगा फोर फैक्टोरियल। क्या इसमें कोई रिपीट हो रहा है? रिपीट, सी तो रिपीट नहीं हो रहा, एल तो रिपीट नहीं हो रहा, ओ दो बार रिपीट हो रहा, तो टू फैक्टोरियल से डिवाइड कर दो, ट्वेंटी फोर अपॉइंट टू। अच्छा ऐसे ट्वेल्व आंसर आ रहा है। हाँ भैया ऐसे ट्वेल्व आंसर आ रहा है। तो मिसिसिपी समझ गए भैया कैसे किया? जो भी वर्ड तुमको मिले पहले उनके सारे लेटर्स का एट फैक्टोरियल लिख दिया, जो जितनी बार रिपीट हो रहा है उतने फैक्टोरियल से डिवाइड कर दिया, बात खत्म, पैसा हजम। चलो भाई कितने लोगों को समझ में आ गया? दिमाग की बत्ती जलाएंगे और एक अगला वर्ड मैं आपको दूंगा उसको भी सॉल्व करेंगे आप लोग। अगला वर्ड मैं आपको दूंगा उसका भी आप Permutations निकाल के मुझे देंगे। चलिए find the arrangements of word fantastic. चलो आपका वर्ड है फैंटास्टिक। अब फैंटास्टिक तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व करो कि फैंटास्टिक वर्ड के नंबर ऑफ Permutations कितने निकलेंगे। माय डियर चैम्प्स जल्दी, I am waiting for you guys. क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है भाई और बहनों, गजब। एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, nine factorial divided by F कितनी बार रिपीट हो रहा है? एक ही बार आ रहा है। ए सर ए दो बार रिपीट हो रहा है तो टू फैक्टोरियल, ए का टू फैक्टोरियल, एन एक ही बार आ रहा है, टी दो बार आ रहा है, टू फैक्टोरियल। और कोई रिपीट हो रहा है? एस नहीं रिपीट हो रहा, आई नहीं रिपीट हो रहा, सी, बस nine factorial upon four, nine factorial upon four. Answer is ninety thousand seven hundred twenty. बिल्कुल सही जवाब है सभी लोगों का। And now you guys are ready, now you guys are ready to start the concept of permutations when things are alike. तो आप लॉजिक समझे हमने ये टॉपिक में क्या किया? Permutations निकालना है जब आपकी चीजें एक जैसी हैं, अलाइक। ठीक, ये रहा आपके पास formula. So number of permutations in which n things may be arranged among themselves taking them all of the time, तो उसमें तुम बोलोगे ऑल एट अ टाइम कि पहले टोटल कर लो, उसके बाद इंडिविजुअल फैक्टोरियल्स जो जितनी बार रिपीट हो रहा है उसको उतने फैक्टोरियल से डिवाइड कर दीजिएगा। ये रहा आपके सामने सवाल, आपको करना है इसका आंसर। अब तुम लोगों से बन जाएगा, भले ये चैप्टर छोड़ के आने वाले हो तुम, भले पेपर में तुम ये चैप्टर छोड़ के जाने वाले हो, लेकिन ये सवाल तुमसे बन जाएगा। कर दो भाई, फटाफट कर दो चैंपियंस, जल्दी करो यार, वेट कर रहा हूं मैं तुम लोगों का। How many different permutations are possible from the letters of the word calculus? Calculus, calculus. क्या बात है। सो अलग अलग आंसर आ रहे हैं, लेकिन 5040 सबसे ज्यादा आंसर आ रहा है, 5040। चलिए चेक करता हूं मैं। C A L C U, calculus, calculus 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 factorial divided by, सबसे पहले सी की बात करूं तो सी एक और दो, दो बार आ रहा है। ए की बात करूं नहीं रिपीट हो रहा, एल दो बार आ रहा है, यू दो बार आ रहा है, एस रिपीट नहीं हो रहा। This is your answer. 8 factorial divided by 8, 8 into 7 factorial upon 8, 8 8 cancel, answer is 7 factorial which is 5040। अरे डिंक चिका डिंक चिका डिंक चिका डिंक चिका हे हे ए ए हे ए ए ए। कैलकुलस 5 नंबर का आता पेपर में। नेक्स्ट, अब जरूरी नहीं है कि ये कॉन्सेप्ट आपका सिर्फ वर्ड्स में लगेगा, ये तो समझाने के लिए मैंने वर्ड्स लिए थे, लेकिन जरूरी नहीं है कॉन्सेप्ट सिर्फ वर्ड्स में लगेगा। How many ways can there are 17 billiards ball arrange such that 7 of them are black, 6 of them are red and 4 of them are white? तो तुम्हारे बिलियर्ड्स के टेबल में, स्नूकर बिलियर्ड्स जो गेम होता है, पूल टेबल होता है, उसमें 17 बॉल्स रखी हुई हैं, 7 एक जैसी ब्लैक बॉल है, 6 एक जैसी रेड बॉल है, 4 एक जैसी व्हाइट बॉल है। इनको कैसे अरेंज करोगे? तो तुम बोलोगे वैसे तो 17 फैक्टोरियल वे में अरेंज करूंगा इनको मैं, लेकिन जो जितनी बार एक जैसी रिपीट हो रही है, सिमिलर कॉमन एक जैसा, जैसे लेटर्स एक जैसे थे वैसे बॉल्स एक जैसी हैं, तो उतना फैक्टोरियल डिवाइड हो जाएगा। अब तुम्हें इसका आंसर पूरा निकालने की जरूरत नहीं है, बस फैक्टोरियल के फॉर्म में आंसर रहेगा। I am, I am okay, you don't need to calculate the answer. बस ऑब्जेक्टिव समझना है कि यहां पर ऐसा क्यों हुआ, नॉट द आंसर। यहीं तक रहने देना आंसर। समझ में आ गया कि नहीं, बस ये बता दो।
चलिए नेक्स्ट, ये वाला क्वेश्चन आपको करना है। Exercise 5D question number 1। This question is now up to you, over to you guys, do it now, over to you now, do it now quickly. The letters of the word Calcutta and America are arranged in all the possible ways. The ratio of the number of their arrangement is Calcutta and America. पहले कैलकाटा की बात करता हूं सर। कैलकाटा में 1 2 3 4 5 6 7 8 डिवाइडेड बाय सी आ रहा है दो बार, ए आ रहा है दो बार, एल तो रिपीट नहीं हो रहा, टी आ रहा है दो बार, तो ये तो एग्जैक्टली तुम्हारा वही हो गया। 8 फैक्टोरियल डिवाइडेड बाय 8 मतलब 7 फैक्टोरियल, जो तुम्हारा वो आ रहा था कैलकुलस का। वैसे America 1 2 3 4 5 6 7, 7 factorial divided by A repeat हो रहा है दो बार, बस बाकी तो कोई रिपीट नहीं हो रहे। तो आपको कैलकाटा और अमेरिका का रेशियो निकालना है, तो 7 factorial divided by 7 factorial upon 2, मतलब 7 factorial into 2 upon 7 factorial, मतलब 2 अपॉन 1, मतलब 2 ratio 1। Option B is the correct answer. 2 ratio 1 option B is the correct answer. I hope आपको समझ में आ गया होगा ये वाला सवाल, ठीक है, गुड। नेक्स्ट वन, लो भाई ये सवाल भी आपको ही करना है, commerce. So there is a word commerce and again you have to arrange in the same way. अरे भैया कोई लैग नहीं है, एकदम बिंदास चल रहा है, कोई लैग नहीं है, एकदम स्टेबल है अभी, है ना। तो आप अपने पढ़ने में ध्यान दो, कोई लैग नहीं आ रहा है।
चलो बहुत बढ़िया गाइस, वेरी गुड। तो जबरदस्त आंसर आ गए। अब यहां पर ना क्या कंफ्यूजन है, मजे की बात यह कि यहां दो दो आंसर आ रहे हैं, जानबूझ के ऐसा सवाल दिया हुआ है, दो दो आंसर। पेपर में ऐसा नहीं आएगा, टेंशन मत लो। कॉमर्स वर्ड है, commerce word 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 factorial. Commerce में सी आता है दो बार, 2 फैक्टोरियल। कॉमर्स में ओ एक ही बार आता है, एम आता है दो बार, 2 फैक्टोरियल, और ई आता है दो बार, अगेन 2 फैक्टोरियल। तो 8 factorial upon 8 which is 7 factorial. तो तुम इसे ऐसा भी लिख सकते हो और तुम इससे ये भी लिख सकते हो, तो मतलब बी भी सही आंसर है, सी भी सही आंसर है, इसमें से गलत कोई भी नहीं है। सर लेकिन पेपर में क्या करेंगे, पेपर में ऐसा सवाल नहीं आएगा जिसके दो करेक्ट आंसर हो, पर अभी देखिए दोनों सही है। क्या आईजी सर आए क्या? हाँ आईजी सर आप भी आंसर दे दो यार, लेकिन आईजी सर मैं आपसे गुस्सा हूं, आप क्या गलत गलत अफवाह फैला देते हो बताओ। बच्चे बोल रहे थे कि 10 अप्रैल को कुछ होने वाला है, कुछ भी मतलब अपने मन से सर ऐसा मत किया करो यार, बच्चों को लगता है मैं उनसे झूठ बोल रहा हूँ, छुपा रहा हूँ कुछ, ऐसा थोड़ी होता है। अच्छा गाइज, अगर आप अभी अपनी लाइव चैट में देखोगे तो आपको ना एक लिंक मिलेगी Special Class की। तो कल रात को जो Permutations and Combinations की क्विज है ये उसकी लिंक है, जाकर नोटिफाई भी कर लेना, ठीक है, एनरोलमेंट कर लेना और लिंक को शेयर भी कर देना। तो वो मैंने पिन करवा दी है, जाके उसका यूज कर लीजिए। क्या आईजी सर स्पैमिंग कर रहे हैं? <laughs> ये देखो सब पूछ रहे गुलाबो कौन है, अपने मन से नाम रखा गया है ये लोगों द्वारा, इसमें मेरा कोई रोल नहीं है भाई। चलो क्वेश्चन नंबर 7, तो एक्सरसाइज 5D क्वेश्चन 7 आपको करना है। इतना आसान सवाल नहीं है ये, कोशिश करो पहले, देखते हैं बनता है कि नहीं बनता। चलो ट्राई करो, ट्राई करो, ट्राई करो, ट्राई करो। चलो टफ क्वेश्चन है भाई, वो टफ क्वेश्चन है। देखो इंद्रेश सर अलग मजे ले रहे हैं यार, क्या सर आप भी मजे ले रहे हो यार। आपकी आज क्लास नहीं क्या 9 बजे वाली? कितने बजे रहे? 9:30।
<laughs> ठीक है, फन होते रहना चाहिए, <laughs> बढ़िया है। सर आप भी आना कल क्विज में। यश त्रिपाठी आप नए हो, आपको बहुत बहुत स्वागत है भाई। अरे भैया कियारा, गुलाबो, शादी ये सब करते रहना बाद में, पहले ये अपूर्णा वाला क्वेश्चन करो तुम, अपूर्णा वाला क्वेश्चन करो पहले, उसके बाद ये सब करते रहना। चलो थोड़ा लेवल अप हुआ है भाई क्वेश्चन का, थोड़ा लेवल अप हुआ है तो ध्यान दीजिए, बातें मत कीजिए ज्यादा। The number of words that can be made by rearranging the letters of the word Apurna so that the vowels and consonants appear alternate. अब देखो अपूर्णा वर्ड में एक वॉवेल है तुम्हारा ए, दूसरा वॉवेल है यू और एक और वॉवेल है ए। अपूर्णा वर्ड में तीन वॉवेल हैं और कॉन्सोनेंट्स की बात करूं तो पी आर एन, तो तीन कॉन्सोनेंट तीन वॉवेल। अब आपको ना छह लेटर का ऐसा वर्ड बनाना है कि वॉवेल्स और कॉन्सोनेंट ऑल्टरनेट अपीयर होने चाहिए। तो एक दो तीन चार पांच छह। अब ऑल्टरनेट अपीयर करना है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है सर। एक तरीका ये हो सकता है कि तुम स्टार्ट कर लो, स्टार्ट विथ वॉवेल, तो ऐसा हो जाएगा vowel consonant vowel consonant vowel consonant, ऐसे एक एक डाल दोगे तो वॉवेल्स के लिए तीन जगह है, कॉन्सोनेंट्स के लिए भी तीन जगह है, वॉवेल्स के लिए भी तीन जगह है, कॉन्सोनेंट्स के लिए भी तीन जगह है। तो मैं बोल दूंगा तीन वॉवेल्स तीन कॉन्सोनेंट। लेकिन अब यहां पर ध्यान देने वाली बात कुछ और है। यहां पर ध्यान देने वाली बात यह है सर, यहां पर ध्यान देने वाली बात यह है कि जो तुम वॉवेल्स को अरेंज कर रहे हो ना, तो उसमें दो आइडेंटिकल हैं। तो जब तुम वॉवेल्स का अरेंजमेंट लिखोगे तो डिवाइडेड बाय टू फैक्टोरियल करना पड़ेगा तुमको, क्योंकि ये तीन चीजों में से दो चीजें तुम्हारी एक जैसी हैं। तो अगर मैं ये मान के चलता हूं कि वॉवेल पहले रखता हूं, कॉन्सोनेंट बाद में रखता हूं, स्टार्टिंग विद वॉवेल, तो मेरा टोटल नंबर ऑफ ये आएगा सिक्स थ्री जा एटीन, एटीन वेज। एक तरीका तो ये हो गया, या फिर और, और ऑल्टरनेट बोला है तो जरूरी थोड़ी वॉवेल से शुरू करो, ऐसा भी कर सकते हो आप कि पहले कॉन्सोनेंट रख दो फिर vowel, consonant vowel consonant vowel. तो ऐसे में भी यही होगा कि तीन में से तीन कॉन्सोनेंट अरेंज करना थ्री फैक्टोरियल, तीन में से तीन वॉवेल अरेंज करना थ्री फैक्टोरियल। अब तीन वॉवेल में से दो वॉवेल एक जैसे हैं तो ये वाला फॉर्मूला लगा दिया जो अभी हमने थोड़ी देर पहले समझा है, और उसके बाद फिर इसके भी टोटल वेज आ जाएंगे एटीन वेज। अब क्योंकि ये दोनों साथ में नहीं कर रहे हो, या तो आप वॉवेल से शुरू कर रहे हो या तो आप कॉन्सोनेंट से शुरू कर रहे हो, तो दोनों के बीच में और लगा हुआ है, और इसलिए प्लस होगा। 36 इज द आंसर. आसान क्वेश्चन नहीं है भाई, लेवल वाला क्वेश्चन है, सबके दिमाग में नहीं आएगा ये। एक बार फिर से बताऊंगा, इतना आसान भी नहीं है भाई ये। तो फिर से सुनिए, आपके पास एक वर्ड है जिसका नाम है अपूर्णा। अपूर्णा वर्ड में आपको ये कंडीशन दे दिया कि उसको आप अरेंज करिए और इस तरीके से बनाइए कि वॉवेल्स ऑल्टरनेट आ जाएं और कॉन्सोनेंट ऑल्टरनेट आ जाएं, ठीक है, वॉवेल्स भी ऑल्टरनेट आ जाए, कॉन्सोनेंट, लेकिन ये नहीं बताया कि ऑड में कौन रहेगा, इवन में कौन रहेगा। तो दोनों दोनों ऑप्शंस हमारे पास खुले हुए हैं, या तो हम ऑड में वॉवेल्स को रख लें और इवन में कॉन्सोनेंट को रख लें, या तो फिर ऑड में कॉन्सोनेंट को रख लें और इवन में वॉवेल्स को रख लें। नाउ इन दैट केस अगर मैं यहां पर करता हूं कि तीन वॉवेल्स हैं और तीनों यहां पर आ गए तो three, three P three, three factorial, तीन कॉन्सोनेंट है तीनों यहां पर आ गए three P three, three factorial. लेकिन जो तुम्हारे वॉवेल्स हैं वो तीनों के तीनों यूनिक नहीं है, इसमें अलाइक भी है। अलाइक मतलब इसमें दो एक जैसे हैं तो टू फैक्टोरियल डिवाइड करना पड़ेगा। वही सेम चीज जब दूसरे पार्ट में करूंगा तो वहां भी दो एक जैसे हैं, इसलिए 18 प्लस 18 36। कितने बच्चों को समझ में आया? Tell me everybody. अब इसके अंदर एक बढ़िया प्रॉब्लम आएगी और वो आएगी, सर क्या इसमें माइनस वन नहीं करना? नहीं करना, मैं आपको समझाऊंगा क्यों। माइनस वन करता क्यों है इंसान? माइनस वन क्यों करता है इंसान? सर माइनस वन इसलिए करता है कि उसने जो टोटल काउंट्स किए हुए हैं ना, उसमें से एक वो ऑलरेडी है जो वर्ड दिया हुआ है। आपने मेरे साथ इसके पहले एक क्वेश्चन किया था थोड़े दिनों पहले, और उसमें आपने ये वाला एग्जाम्पल किया था कंप्यूटर, और कंप्यूटर वाले एग्जाम्पल में आप ये बोल रहे थे कि इसको अगर मैं अरेंज करता हूं तो एट फैक्टोरियल वेज होंगे, जिसमें से कि कंप्यूटर अपने आप में एक वर्ड है, तो उसको माइनस कर देता हूं तो आंसर आ रहा था 40319। इसी की वजह से आप लोग बोल रहे हो ना, इसमें आपने ऐसा इसलिए किया था क्योंकि क्वेश्चन में लिखा हुआ था रीअरेंज। अब मैं आपसे बोल रहा हूं, आपके पास जो अभी एग्जाम्पल दिया उसका नाम है अपूर्णा। यहां पर भी रीअरेंज वर्ड जरूर लिखा हुआ है, लेकिन लॉजिक सोचिए, क्या आपके जो 36 वेज आ रहे हैं जिसमें कि या तो वॉवेल्स तुम्हारा ऑड प्लेसेस पे है और कॉन्सोनेंट इवन पे, या फिर कॉन्सोनेंट ऑड पे है और वॉवेल इवन, क्या उन 36 वेज में अपूर्णा एक वर्ड होगा या नहीं होगा? सोचो। सर अपूर्णा में तो कुछ ऑल्टरनेट नहीं है, ए पी यू आ गया, आर एन साथ में आ गए, कहां ऑल्टरनेट है? अपूर्णा वर्ड तो खुद ऐसा वर्ड है जो इन 36 में काउंट ही नहीं हो रहा है। अब जो चीज 36 में काउंट ही नहीं हो रही उसको क्या माइनस करेगा रे तू?
क्या माइनस करेगा रे फैजल? जो चीज 36 में काउंट ही नहीं हो रही उसे तू 36 में से क्या निकालेगा? जो चीज तेरी 40,320 में काउंट हो रही थी 8 फैक्टोरियल में, वो कंप्यूटर था इसलिए तू निकाल रहा था उसको। यहां पर भले रीअरेंज वर्ड लिखा हो, लेकिन क्या तेरे जो 36 वेज आ रहे हैं उसमें अपूर्णा वर्ड काउंट हुआ है? हुआ ही नहीं है। कितने लोगों को ये वाली बात समझ में आई है? इसको फर्क कहते हैं रटने का और समझने का। अब वो वाला जो कॉन्सेप्ट था ना माइनस वन, तुम्हें जरूर लग रहा कि तुम समझ चुके थे, लेकिन अब तुम्हें रियलाइज हो रहा होगा कि नहीं सर हम रटे थे, आज हम समझे उस कॉन्सेप्ट को। मजा आया कि नहीं? दिमाग की बत्ती जलाइए, दिमाग की बत्ती जली है लेकिन काजल की नहीं जली अभी। काजल बेटा जल जाएगी, टेंशन मत लो। मैं सिर्फ ये बोल रहा हूं कि जब जब रीअरेंज वर्ड लिखा होता है ना तो तुमने ऐसा रट लिया था कि तब तब हम माइनस वन करेंगे, लेकिन ऐसा सोचना गलत है। रीअरेंज में माइनस वन तब किया जाता है जब तुमने जो टोटल वेज लाए हैं ना उसमें ऑलरेडी वो वाला वर्ड काउंटेड है। जब कंप्यूटर वाला एग्जाम्पल लिया था तो जो 40,320 वेज थे उसमें ना Apurna word computer word counted था, इसलिए तू रीअरेंज के समय उसको माइनस कर रहा था। यहां पर जो तुम्हारे वर्ड्स बन रहे हैं जिनके तुम 36 वेज लाए हो, इसमें अपूर्णा नहीं है काउंटेड, क्योंकि अपूर्णा है ही नहीं जो इसमें एलिजिबल होता हो। अपूर्णा वर्ड में तो ये ये वॉवेल हुआ, ये कॉन्सोनेंट हुआ, वॉवेल हुआ, कॉन्सोनेंट कॉन्सोनेंट वॉवेल, कहां ऑल्टरनेट है? यहां पर वॉवेल और कॉन्सोनेंट ऑल्टरनेट नहीं है, तो वो 36 में काउंट ही नहीं हो रहा। और जब वो 36 में काउंट ही नहीं हो रहा तो उसे माइनस कैसे करोगे भाई? चलो मजा आ गया भैया। चलो अब ये देखिए बढ़िया सवाल है। Number of ways in which nine things can be divided into three groups. ये गलती से ट्वाइस वर्ड लिख गया यहां पर, इसको सुधार लीजिएगा बुक में। You have nine things and you have to arrange those nine things into three groups. एक ग्रुप में दो लोग होने चाहिए, दूसरे ग्रुप में तीन लोग होने चाहिए और तीसरे ग्रुप में चार लोग। तो दो तीन पांच और चार नौ। कैसे करोगे इस चीज को? तो मैं बोलता हूं मान लो मेरे पास ये ऑब्जेक्ट्स हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ और नौ, ये नाइन ऑब्जेक्ट्स हैं। इन नाइन ऑब्जेक्ट्स में से मैंने ये दोनों का एक ग्रुप बना लिया, ये तीनों का एक ग्रुप बना लिया और ये चारों का एक ग्रुप बना लिया। और मुझसे पूछा जाता है कि इसका अरेंजमेंट करो, तो मैंने बोला पहले तो मैं इसका अरेंजमेंट करूंगा तो नाइन फैक्टोरियल हो जाएगा, फिर मुझे रियलाइज होगा कि ए और बी के बीच में आपस में जो चेंजेस हो रहे हैं उसको नलीफाई कर दो, इनको आइडेंटिकल मान लो, क्योंकि जब तुम ग्रुप बनाने की बात करते हो ना तो उनका सीक्वेंस काउंट करने का कोई मतलब नहीं है। तो मैंने बोला ठीक है इनका नलीफाई कर देता हूं, मतलब उन दोनों को मैं अलाइक मान लेता हूं, अलाइक।
उसी तरह ये तीनों को भी अलाइक मान लो, इन तीनों को भी अलाइक मान लोगे तो थ्री फैक्टोरियल, और इन चारों को भी अलाइक मान लो। फिर से समझाता हूं क्या कर रहा हूं यहां पर। नौ लोग हैं, नौ लोगों को अरेंज किया नाइन फैक्टोरियल, फिर उसमें से रियलाइज हुआ कि नहीं, उसमें जो दो तीन और चार के ग्रुप बने हुए हैं ना, वो दो तीन और चार के ग्रुप आपस में अपनी जगह बदलेंगे, उसको काउंट नहीं करना है क्योंकि वो ग्रुप हैं, ग्रुप्स हैं, ग्रुप्स में सीक्वेंस मैटर नहीं करता। तो कहीं ना कहीं Permutations में से जब आपको अरेंजमेंट्स को हटाना होता है ना, तो आप फैक्टोरियल डिवाइड करते हो। Combinations भी क्या था, जब तू Combinations निकालता था तो Permutations में से फैक्टोरियल को डिवाइड करता था तो कॉम्बिनेशन आ जाते थे, मतलब अरेंजमेंट हट जाता था, सिर्फ सिलेक्शन बच जाता था। यहां भी वही हो रहा है, पहले Permutations निकाला, उसमें से जो जो चीजें एक जैसी हैं उनके फैक्टोरियल डिवाइड कर दिए, तो ऑटोमेटिकली उनकी ग्रुपिंग काउंट हो गई और उनका जो अरेंजमेंट है वो गायब हो गया, लाइक this. बताइए कितना आंसर आ रहा है, बारह सौ साठ, ठीक है। अब ना इसके बाद लेवल ऊपर होता जा रहा है, तो अब आपको टेंशन नहीं लेनी है, मैं कोशिश करूंगा समझ में आए तो ठीक है, लेकिन टेंशन नहीं लेना। ऑफिशियली मैं यहां पर बोल रहा हूं कि चैप्टर खत्म हो गया है। यस, ऑफिशियली मैं यहां पर बोल रहा हूं चैप्टर खत्म हो गया है। मैं देख लेता हूं, अगर मुझे कोई क्वेश्चन अभी बताना होगा तो मैं बताऊंगा, नहीं रहने देते हैं, चलो छोड़ो। तो chapter is ended now. With this I can officially announce that permutations and combinations जितना हमको करना है उतना एंड हो गया है। अब इसके बाद कोई हाई लेवल नहीं करना। अब तुम सोचो, जितना तुम्हारे कवरेज क्षेत्र में है चैप्टर ना, उतना ही करने में हमको थर्टीन लेक्चर लग गए। Now anybody is interested here जो चाहता है कि और भी कर ले, मतलब नहीं है भाई, मतलब नहीं है। सो दो ही चीजें हमारे पास। बच्चे क्या सोचते हैं, या तो चैप्टर को अच्छे से कर लूं या स्किप कर लूं। मैं बोलता हूं नहीं, अगर कोई चैप्टर टफ है ना तो ना तो तू उसे स्किप कर, ना तो तू उसे पूरा अच्छे से करने में फोकस कर, क्योंकि तू बहुत अच्छे से करने भी जाएगा तो वो नहीं हो पाएगा। इससे अच्छा मिडवे, तो जितना हमने पढ़ा है उतना मिडवे है, बस उतना कर लीजिए, इतना काफी है, इससे ज्यादा करने की जरूरत नहीं है। चलिए, जितना मैंने करवाया है एग्जाम में मैक्सिमम उसी से क्वेश्चंस आते हैं। जब मैंने चैप्टर को शुरू किया था ये बात बताई थी कि अगर पेपर में पांच क्वेश्चन आ रहे हैं तो चार क्वेश्चन वो आएंगे जो हमने पढ़ लिए और एक क्वेश्चन एडवांस लेवल का आएगा। उस एक क्वेश्चन के लिए मैं बहुत ज्यादा मेहनत करने के लिए रेडी नहीं हूं, क्योंकि हमारे पास बहुत सारा सिलेबस है पढ़ने के लिए। ठीक है, चलो भाई, तो इसके साथ Permutations and Combinations को मैं यहां पर ऑफिशियल बोलता हूं कि खत्म हो गया है। सो I hope guys कि ये सेशन आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अब मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बता देता हूं, और वो ये है कि जो भी जो भी सेशंस मैं फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब पर ले रहा हूं, सारी की सारी लाइव स्ट्रीम्स जो हैं वो अपलोड भी होती हैं और हम कोई भी वीडियो डिलीट नहीं करते हैं। तो you can see here there is a virtual library, W W W dot live daily dot me C live daily. ये लिंक अपने पास लिख लीजिए आप, इसको जैसे ही आप क्लिक करोगे आपके सामने इस तरीके से एक वेब पेज ओपन होगा और इस वेब पेज में आप जा सकते हो। मेरे नाम आपको यहां पर दिख जाएगा ca foundation maths Pranav Popat, और जैसे ही आप वहां क्लिक करोगे तो आपको इस तरीके का पेज दिखेगा जिसमें नवंबर 22 क्लासेस, थोड़ा नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको जितने भी मैंने शुरू से लेकर टॉपिक लिए हैं, topic one, topic two, topic three, topic four, topic five और अभी जो चल रहा है वो topic six permutations and combinations, सबकी प्लेलिस्ट मिल जाएगी और आप कोई भी चैप्टर फ्री ऑफ कॉस्ट एकदम शुरू से लेकर आखिरी तक कर सकते हो। ठीक है, आप सारा यहाँ देख सकते हो, nothing is getting deleted. Okay fine. इसके साथ साथ आप लोग हमारे साथ Special Classes में भी ज्वाइन कर सकते हो और उसके लिए आपको सिर्फ अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है। Free of cost Special Classes देखी जा सकती हैं। So this is my code और ये कोड जो है CAPRANAV, अगर आपको मेरी टीचिंग स्टाइल पसंद हुई, पसंद है तो आप एक्नॉलेज कर सकते हैं मेरा कोड यूज करके कई जगह पर। जैसे कि अगर आप कोई भी Subscription परचेज करते हैं तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। दूसरी बात, अगर आप कोई भी अदर Subscription भी लेते हो लाइक अदर देन ca, तो भी मेरा कोड यूज कर सकते हो। एंड एज वेल एज अगर आप Special Class पहली बार देखने वाले हो तो पहली बार में आपको अनलॉक कोड लगता है, तो अनलॉकिंग के लिए भी आप ये कोड यूज कर सकते हो। And there is one more thing, महीने में एक या दो बार एक कॉम्बैट टेस्ट होता है जिसके अंदर स्कॉलरशिप मिलती है, वहां भी अगर फ्री में एनरोलमेंट करना है तो you can use my code CAPRANAV। ठीक है सर, अब मैं आपको इंपॉर्टेंट बात बताता हूं सर, हम जो यहाँ पर फ्री प्लेटफॉर्म में पढ़ाते हैं और पेड बैच में क्या गैप है। तो देखो भाई, एक चीज होती है रेगुलर क्लास, एक होती है रिवीजन क्लास। रेगुलर क्लास में दो मोड्स होते हैं, एक पेड प्लेटफॉर्म, एक फ्री प्लेटफॉर्म। फ्री प्लेटफॉर्म में लाइव और रिकॉर्डेड का मिक्स होता है और यहाँ पर सेपरेट नोट्स अलग से नहीं दिए जाते, सिंपल क्विजेज होती है यहाँ पर। रही बात पेड प्लेटफॉर्म की, 100% लाइव होता है प्रॉपर डेडलाइन के साथ, एक्सक्लूसिव नोट्स दिए जाते हैं वहां पर जो आप प्रिंट भी करवा सकते हो। आरटीपी और पीवाईक्यू इंक्लूड होते हैं क्लासेस में, यस। नेगेटिव मार्किंग वाली प्लस की क्विज होती है जिस क्विज में आप बिल्कुल एग्जाम जैसा एनवायरनमेंट देख सकते हो। और test series, yes, free test series include होती है जिसमें इवेल्युएट करके भी आपको आंसर दिए जाते हैं। चलो क्विज में तो ठीक है, अकाउंट्स और लॉ में भी इवेल्युएटेड टेस्ट सीरीज है जहां पर आपके कॉपी चेक करके आपको दी जाती है। फिर आता है sir free platform for revision marathon. तो रिवीजन और मैराथन तो एनीवेज फ्री है, it is free for everyone, वो अलग बात होगी। लेकिन अगर आप पहली बार नए स्टूडेंट हो और पहली बार पढ़ने जा रहे हो ca foundation का, तो मैं बोलूंगा इस वाले सिचुएशन में जाके आप अपनी प्रोबेबिलिटी बढ़ा सकते हो पास होने की। ठीक है जी, चलिए, तो ये अभी ऑनगोइंग बैच चल रहा है हमारा जिसमें पूरा सिलेबस करवाया जा रहा है ca foundation का। इसके साथ साथ और भी बहुत सारी बैचेस, अगर आप Subscription लेते हो तो आपकी चॉइस होती है कि आप कौन सी बैच से, किस टीचर से या मिक्स ऑफ बैचेस से पढ़ना चाहते हैं, completely your choice. Time table देख सकते हो आप हमारी बैच का। जैसा कि मैंने आपको बोला था, मैं eight A M to nine thirty M आता हूँ। अकॉर्डिंगली हर सब्जेक्ट के बीच में फिफ्टीन, फिफ्टीन मिनट्स का ब्रेक है और वन फोर्टी फाइव पी एम तक आपकी सारी क्लासेस ओवर हो जाती हैं। तो ये है ca foundation के Subscription के चार्जेस। ये जो आपको दिख रहा है this is for Unacademy plus and this is for Unacademy iconic. Iconic के अंदर आप देखोगे प्राइसेस थोड़े ज्यादा आपको दिखेंगे क्योंकि यहाँ पर ये एक्स्ट्रा फीचर्स हैं अलॉन्ग विद क्लासेस। ठीक है, और ये जो कोड्स आपको दिख रहा है CA Pranav, CA Pranav, जैसे कि मैंने बताया, ये सारे प्राइसेस बिफोर डिस्काउंट है। कोड लगाने के बाद आपको टेन परसेंट या उससे ऊपर कोई भी मैक्सिमम डिस्काउंट परसेंट चल रहा होगा वो यूज आप कर सकते हो। तो thank you so much guys, subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें, कमेंट करके मुझे जरूर बताएं कि आपको आज का सेशन कैसा लगा और अगर आप हमारे चैनल से जुड़े रहना चाहते हैं तो बेल आइकॉन जरूर प्रेस करिएगा। ठीक है जी, so all the very best everyone, see you all tomorrow in the next lecture. Bye bye, take care and let's crack it.